The master Prakash classes में आप सभी साथियों का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग हिंदी का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं और उसी को कंटिन्यू करते हुए अगले प्रैक्टिस सेट की तरफ बढ़ते हैं। तो इस प्रैक्टिस सेट में हिंदी के कंप्लीट 25 क्वेश्चन लाए हैं और ये लेखपाल बच्चों के लेखपाल की जो तैयारी कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। इसमें हमसे पूछा है कि अग्नि का तद्भव रूप आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि जो इसका राइट आंसर हो जाएगा संस्कृत का जो परिवर्तित रूप है उसी को हम लोग क्या कह देते हैं, तद्भव। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही जवाब होगा। आग इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे में आपसे क्या पूछा है, दूसरा क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि चलिए दूसरे में हमसे कहा है कि मछली के समान आँखों वाली, मछली के समान आँखों वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप जानते हैं मीनाक्षी बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अनुप्रास आपको बताना है कि अनुप्रास जो है ये कैसा अलंकार है, अर्थालंकार है या शब्दा या उभय अलंकार है। तो तीन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप जानते हैं कि इसका जो सही जवाब होगा ये आपका क्या हो जाएगा, अनुप्रास आपका शब्द अलंकार के अंतर्गत आता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि इसमें वर्णों की आवृत्ति क्या होती है, बार बार होती है और उसका अर्थ भी क्या होता है, समान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी बिल्कुल सही जवाब होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि वह ज़मीन जिसमें कुछ भी पैदा ना हो, वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द बताना है। तो वह ज़मीन जिसमें कुछ भी पैदा ना हो, तो आप जानते हैं उसको हम लोग देहाती, वैसे भी आपको पता होगा कि उसको हम लोग ऊसर ज़मीन कहते हैं। तो फोर्थ का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी बिल्कुल सही आंसर होगा, ऊसर ये आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब होगा। पाँच में आपको बताना है कि प्रत्येक का संधि विच्छेद करिए। तो प्रत्येक में संधि संधि जब आप इसका करेंगे तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी बिल्कुल सही जवाब होगा ना। और इसमें कौन सी संधि है, तो आप जानते हैं कि इसमें यण संधि है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी बिल्कुल सही जवाब आपका होगा। प्रति प्लस एक ये आपका क्या होगा, प्रत्येक। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सूर्योदय में संधि विच्छेद आप लोग करिएगा। इसमें आपको बताना है कि कौन सा संधि है। तो आप जानते हैं कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का ए बिल्कुल सही जवाब होगा। इसमें कौन सा आपका है, गुण संधि है। तो कहीं पे भी अगर आपको, ठीक ना, ये और ए या ओ की मात्रा दिखाई देती है तो आप जानते हैं कि आपका किससे रिलेटेड है। पेन थोड़ा सही नहीं चल रहा है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा साथी, गुण संधि इसमें है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सात में आपको क्या बताना है, शुद्ध वाक्य के बारे में आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आपका शुद्ध वाक्य है। तो सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा बी बिल्कुल सही जवाब होगा। मुझे कपड़े पहनने हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी बिल्कुल सही, ठीक ना, शुद्ध वाक्य इन चारों में से है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, चारा फेंकना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो आप जानते हैं कि चारा फेंकना मतलब प्रलोभन देना किसी चीज़ की, ठीक ना, किसी चीज़ का ऑफर एक प्रकार से आप कह सकते हैं। तो प्रलोभन देना, ठीक ना, ये क्या होगा, चारा फेंकना। नौ नंबर क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नौ नंबर हमसे कह रहा है कि वह सज्जन पुरुष कौन है। वाक्य में अनावश्यक शब्द के बारे में आपको बताना है कि एक सेंटेंस दिया गया है और इसमें से आपको बताना है कि कौन अनावश्यक है, वो ना हो तब भी काम हमारा चलेगा। तो इसमें देखिएगा सज्जन है, वह हैं, हैं हैं और पुरुष हैं। तो सज्जन जन ये वैसे ही पुरुष, ठीक ना, पुरुष वर्ग को डिनोट करता है। तो यहाँ पे जो आपका अनावश्यक शब्द है वो आपका क्या हो जाएगा, बी बिल्कुल सही जवाब होगा। तो नाइन्थ में बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। इसमें हमको बताना है कि राम की भक्ति पूजा के रचनाकार के बारे में बताना है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा राम की भक्ति की राम की भक्ति पूजा के रचनाकार के बारे में बताना है। तो निराला जी हैं या महादेवी हैं या फिर केदारनाथ जी हैं या नागार्जुन जी हैं। तो दस का जो सही जवाब हो जाएगा आप जानते हैं निराला जी बिल्कुल राइट आंसर होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ग्यारह में आपको बताना है, ग्यारह में कह रहा है कि पा वर्ग के बारे में बताना है कि पा वर्ग, ठीक ना, इनमें से कौन सा व्यंजन नहीं है, पा वर्ग का कौन सा व्यंजन नहीं है। तो आप जानते हैं कि 25 हमारे क्या होते हैं वर्णमाला में स्पर्शी व्यंजन होते हैं और उनको पांच वर्गों में बांटा गया है। तो पा वर्ग का इसमें से कौन सा नहीं है, तो पा, फा, बा, भा, मा, ये तीनों आपके हैं, जबकि या आपका क्या है, इस वर्ग का नहीं है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए बारह नंबर की तरफ बढ़ते हैं। बारह में आपको बताना है संयुक्त व्यंजन नहीं है, तो यहाँ पे नहीं का जिक्र किया गया है। तो आप जानते हैं कि इसमें से संयुक्त व्यंजन जो आपका नहीं है, बारह का डी बिल्कुल सही जवाब होगा। बाकी तीनों आपके क्या हैं, संयुक्त। तेरह में आप लोग बता दीजिए, कह रहे हैं लक्षणा है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा तेरह का ना ए बिल्कुल सही आंसर होगा। तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा ये आपका राइट आंसर होगा, शब्द शक्ति, है ना, बिल्कुल। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि प्रेमचंद्र का देहावसान कब हुआ, तो आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, प्रेमचंद के बारे में पूछा है तो चौदह का बी बिल्कुल सही जवाब होगा, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में, ठीक ना, ये बिल्कुल सही जवाब होगा। तुरंग शब्द का अर्थ आपको बताना है, तो इसका आप जानते हैं कि तुरंग जो आपका है ये किससे रिलेटेड है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, घोड़ा का समानार्थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि सही शब्द, ठीक ना, छांटिए। तो आपके सामने है कनिष्ठ लिखा गया है, तो शुद्ध वर्तनी के बारे में पूछ लिया गया है, तो सोलह का जो सही जवाब हो जाएगा आपका बी बिल्कुल सही जवाब होगा, कनिष्ठ इसका राइट आंसर होगा। सत्रह की तरफ बढ़ते हैं। सत्रह में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मक्खन का पर्यायवाची है, तो इसमें से आपको बताना है कि मक्खन का पर्यायवाची कौन सा है। तो सत्रह का जो सही जवाब हो जाएगा आपका सी, नवनीत बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए साथी अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपको अर्धविराम चिन्ह के बारे में बताना है, तो अर्धविराम चिन्ह के बारे में यहाँ से देखिएगा स्पष्ट दिखाई दे रहा है, डी बिल्कुल सही आंसर होगा। हिंदी भाषा की लिपि, तो हिंदी भाषा की लिपि आप जानते हैं कि कौन सा है, देवनागरी लिपि है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बीस नंबर में आपको बताना है कि दोहे की दूसरी व चौथी पंक्ति में मात्राओं की संख्या कितनी होती है। तो आप जानते हैं कि इसका दूसरी और चौथी में कितनी मात्राएं आपकी होती हैं, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। प्रथम और तीसरी में आपकी क्या होती हैं, प्रथम और तीसरी में तेरह मात्राएं होती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, चलिए चलिए साथी इसमें आपको बताना कह रहे हैं निम्नलिखित कह रहे हैं इनमें से किस कवि ने भ्रमर गीत प्रसंग को अपनी रचनाओं में स्थान नहीं दिया है। तो इक्कीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही जवाब होगा, रस खान जी ने, ठीक ना, भ्रमर गीत प्रसंग में अपनी, ठीक ना, रचनाओं का स्थान नहीं दिया है। तो ए बिल्कुल आपका इक्कीस का सही जवाब होगा, रस खान जी इसके क्या हो जाएंगे राइट आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वाक्य में आपको क्या बताना है, सकर्मक के बारे में बताना है कि कौन सा वाक्य में आपका सकर्मक क्रिया है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप जानते हैं कि सकर्मक उसे कहते हैं जिसमें कर्म की उपस्थिति हो। तो बाईस का जो सही जवाब हो जाएगा बी बिल्कुल राइट आंसर होगा, आकाशवाणी से यह समाचार प्रसारित हुआ। तो सी बिल्कुल ना। सकर्मक मतलब जिसमें कर्म की उपस्थिति हो वो आपका सकर्मक वाक्य कहलाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, इसमें से आपको विशेषण के कह रहा है कि विशेषण नहीं है, तो कौन सा इसमें से आपका क्या है, विशेषण नहीं है। तो तेईस का, ठीक ना, दिग्भ्रम, दिग्भ्रम ये आपका विशेषण नहीं है, बाकी और सारी चीज़ें क्या हैं आपके हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें से आपको बताना है कि निम्न में से इनमें से कौन सा शब्द शेष तीनों से भिन्न है। तो शेष तीनों से कौन सा शब्द आपका भिन्न है, तो संपृक्त ये आपका क्या है, इन तीनों से भिन्न है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये बिल्कुल सही जवाब होगा। आज का अंतिम क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। कह रहे हैं कि कौन सा अरबी फारसी भाषा नहीं है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन अरबी और फारसी नहीं है। तो आपको पता है बी बिल्कुल सही जवाब होगा। 25 का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना, भरपूर, ये आपका क्या है, अरबी और फारसी नहीं है, बाकी तीनों आपके क्या हैं, अरबी और फारसी हैं। तो मेरे साथ ही इस तरीके से हम लोगों ने 25 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है। I hope ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी, ठीक ना, इस वीडियो को शेयर करिए। कमेंट बॉक्स में आप लोग जो है ये बताइएगा कि आप, ठीक ना, 25 में से कितना प्रश्न सही कर पा रहे हैं। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।